हेलो, गुड आफ्टरनून, नमस्कार। सेवनटीन्थ बीपीएससी यानी बीपीएससी 2024 का जो पीटी होने वाला है अगले महीने, उसके लिए मैं कई कई सीरीज चलाया, Current Affairs का polity, in science and technology, international relation, एक नए रूप में एक पीटी कनेक्ट करके मैं सीरीज चला रहा हूँ, जो भी बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, जो एकदम नए हुए हैं Current Affairs का, जो आने की संभावना है उसको मैं इसमें कवर करूंगा। जिसमें आज मैं दो थीम लिया हूं, एक तो Chang'e-6 mission है और दूसरा Enemy Agents Ordinance है। एक्चुअली ये लॉ है, लेकिन लॉ को भी अभी तक ऑर्डिनेंस ही बोला जा रहा है 2005। अब ये दोनों को मैं यहाँ पे डिस्कस करूंगा, जो कि पीटी बीपीएससी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए एक एक करके शुरू करते हैं। सबसे पहले Chang'e-6 mission, Chang'e-6 mission, यह मून मिशन है, यानी मून पर जिस तरह हमारा मून मिशन है, इंडिया का मून मिशन है जो चंद्रयान से चलता है, जैसे चंद्रयान 1, चंद्रयान 2, चंद्रयान 3, है ना, उसी तरह इनका है चैंग ई मिशन। अब इसमें है Chang'e 1, अगर 6 है तो 1 होगा, 2 होगा, 3 होगा, 4 होगा, 5 होगा, 6 होगा, सबके बारे में थोड़ा थोड़ा पीटी पॉइंट ऑफ व्यू से यहाँ पे सीखेंगे। लेकिन यह Chang'e-6 mission जो है यह इसलिए इंपॉर्टेंट है कि यह दुनिया में पहली बार जो है यह फार साइड ऑफ मून से, यानी मून के दूसरे साइड से सैंपल लेके आया है। हमारा मिशन क्या लैंडर, रोवर, ऑर्बिटर है, अभी हम देखेंगे, लेकिन यह मून के दूसरे साइड से, जो अर्थ से हम मून को नहीं देख पाते हैं, वहां से सैंपल लेके यह 25 जून 2024 को आ गया। यह लॉन्च कब हुआ? 3 मई 2024 को चाइना से लॉन्च हुआ Chang'e-6 mission. और यह फार साइड ऑफ मून, यानी दूसरे साइड ऑफ मून, सुदूर चंद्रमा से यह सैंपल लेके आ गया। क्लियर। अब यहाँ पे कई कीवर्ड है। सबसे पहले देखेंगे far side of the moon क्या है, चैंग का या 1 2 3 4 5 6 क्या है, ये सारी चीज अभी हम देखेंगे पीटी पॉइंट ऑफ व्यू से। देखिए यह मिशन लेके इसी में वहां से सैंपल लेके आ गया far side of the moon से, यानी मून के दूसरे साइड से, जिसको हम अर्थ से अभी तक नहीं देख पाए थे। अब मून मिशन की बात करें तो मून मिशन यही होते हैं, 7 टाइप के होते हैं। एक देखिए fly by mission, fly by mission means कोई मिशन जाता है, जैसे यह चंद्रमा है या अर्थ है या चंद्रमा है या सूर्य अर्थ के चारों तरफ घूम रही है। अब यहां से गया, इसको फ्लाई बाई करके आ गया, यानी देख के आ गया, एक फोटो लेके आ गया, तो इसको फ्लाई, फ्लाई बाय मिशन बोलते हैं। दूसरे तरह का मिशन होता है इंपैक्ट मिशन। इंपैक्ट मिशन होता है जिसमें ऑर्बिटर नहीं होता है, गया और वहां पे कोई चीज इंपैक्ट से यानी गिरा दिया गया। जैसे चंद्रयान वन में हम लोग इंपैक्ट से अपना तिरंगा गिराए थे वहां पे, है ना, तो उसी तरह कुछ गिरा दिया गया इंपैक्ट मिशन। उसके अलावा ऑर्बिटर जो कि चंद्रमा के चारों तरफ घूमता है, फोटो वगैरह लेता है, है ना, तो ऑर्बिटर मिशन हो गया। जिससे हमारा चंद्रयान वन क्या था, ऑर्बिटर मिशन था। चंद्रयान टू या लैंडर रोवर भी था, लेकिन ऑर्बिटर काम कर रहा, लैंडर रोवर क्रैश कर गया। और चंद्रयान थ्री केवल लैंडर और रोवर था, है ना। इसके अलावा लैंडर जो वहां के चंद्रमा के धरती पे जाके लैंड करता है, रोवर लैंडर से कुछ निकलते हैं, रोबोटिक व्हीकल होते हैं जो उसके सरफेस पे घूमते हैं। सैंपल रिटर्न मिशन यानी वहां से जाके सैंपल लेके फिर अर्थ पे पहुंचता है, और ह्यूमन मिशन जो वहां पे जाके ह्यूमन वहां पे प्रेजेंट होते हैं, वहां पे ह्यूमन घूमते फिरते हैं। क्लियर। इतने तरह के मिशन होते हैं जिसमें से हमने क्या क्या भेजा, इंपैक्ट भेज चुके हैं, ऑर्बिटर भेज चुके हैं, लैंडर भेज चुके हैं, रोवर भेज चुके हैं। हम लोग अभी सैंपल रिटर्न नहीं भेजे हैं और ह्यूमन मिशन नहीं भेजे हैं। क्लियर। तो यह कौन सा मिशन है चेंग, यह सैंपल रिटर्न मिशन है। क्लियर। अभी the far side of the moon क्या होता है, देखिए यह अर्थ है, यह चंद्रमा है, ठीक। आप जानते हैं कि दोनों का ग्रेविटेशनल फोर्स है, पुल है, दोनों एक दूसरे को खींचता है, है ना, और जिसका मास ज्यादा होगा उसका ग्रेविटेशनल पुल ज्यादा होगा। इसके अलावा दोनों जो है अपने एक्सिस पे भी घूमता है, ये भी अपने एक्सिस पे घूमता है। इसका ग्रेविटेशनल पुल यानी गुरुत्वाकर्षण बल इतना ज्यादा होता है कि इसको घूमने नहीं देता है। ध्यान दीजिएगा, इसको टर्न ही नहीं होने देगा, जिसके कारण क्या होता है, हम इसके केवल इतने भाग को ही देख पाते हैं, इतने भाग को नहीं देख पाते हैं। तो यहाँ, यहाँ नहीं देख पाते, तो यहाँ पे ऐसा माना जाता है कुछ ऐसे चीजें होंगे जो कि रिसर्च में काम आए, तो इसी को बोला जाता है far side of the moon. और इस घटना को क्या बोला जाता है, tidal locking, T I D L, tidal locking. चूंकि यह गुरुत्वाकर्षण बल के कारण इसको घूमने ही नहीं देता, यह तो चारों तरफ घूम रहा लेकिन इसका एक ही साइड घूमता, यही दिखाई देगा, यही दिखाई देगा, यह साइड को यह घूमने नहीं देता कि इधर आ जाए। क्यों? चूंकि ग्रेविटेशनल पुल के कारण, गुरुत्वाकर्षण बल के कारण। क्लियर। तो इसलिए यह डार्क साइड है, यह अर्थ से नहीं देखा जा सकता, है ना, जिसके कारण क्या है कि सन रे भी वहां पे नहीं पहुंचता। तो ऐसा माना जाता है कि कोई गड्ढा वगैरह होंगे, हो, हो सकता है माइक्रो ऑर्गेनिज्म हो, जिससे कुछ आगे रिसर्च में मदद मिल सके। क्लियर।
तो ये होता है far side of the moon, ये होता है tidal locking, है ना। क्योंकि यह एक ऐसा फेनोमेना है कि मून्स का रोटेशन पीरियड जो है उसका ऑर्बिटल पीरियड जो अर्थ के चारों तरफ घूमता है उसे मैच कर रहा है, जिसके कारण क्या होता है यह लॉक हो जाता है, है ना, रोटेट ऑन एक्सिस, और एक ही हेमिस्फीयर को हम देख पाते हैं जिसको क्या बोलते हैं, tidal locking बोलते हैं। क्लियर, इस तरह होता है, इसका एक ही भाग को देख पाते हैं क्योंकि यह घूमने ही नहीं देता इसको, क्योंकि अर्थ का ग्रेविटी पुल है ना, मून को सेंटर की तरफ ही आने देता है, स्लो डाउन कर देता है या रोक देता है। क्लियर। अब Chang'e mission की बात में बात करते हैं, 6 किए हैं तो Chang'e mission है जो सीरीज है लूनर एक्सप्लोरेशन के चंद्रमा पे भेजने वाला मिशन, किसका, चाइना का। याद रखिएगा, ये भी पूछ सकता है Chang'e सीरीज मिशन किस देश का है, तो चाइना का। अब Chang'e 1 जो है 2007 में लॉन्च हुआ, या केवल ऑर्बिटर था इसमें, ध्यान दीजिएगा, ये भी पूछ सकता है। Chang'e 2 जो है Chang'e 10 में लॉन्च हुआ या फ्लाई बाई था। Chang'e 3 जो है यह जो moon first moon landing mission था, जिसमें रोवर का नाम क्या था, यूतू रोवर। पूछ सकता है यूतू रोवर, जिस तरह हमारे रोवर का क्या नाम था, प्रज्ञान रोवर। Chang'e 4 क्या है, 2018 में लॉन्च हुआ, यह पहली बार जो है सॉफ्ट लैंडिंग कराया China far side of the moon, यानी मून के दूसरे साइड। और उसमें रोवर का क्या नाम था, Yutu 2 rover, Yutu 3, Yutu 2 4। और 5 जो है 2020 में लॉन्च हुआ, जो पहला लूनर सैंपल रिटर्न मिशन लेके आया, जो कि far side of the moon नहीं था, दिखने वाला साइड ऑफ मून था, जो कि 1976 के बाद पहली बार, यानी लूना 24 रसिया का मिशन था, सोवियत यूनियन का 1976 में जो सैंपल आया था, उसके बाद में चाइना ने यह 2020 में सैंपल आया। और Chang'e तो फार साइड ऑफ मून से सैंपल लेके आ गया। क्लियर, याद रहेगा, ये पीटी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, कोई पूछ सकता है, क्योंकि यह भी इतिहास बनाया है और वो Chang'e 6 mission तो इतिहास बनाया है। क्लियर। अब हम आते हैं Enemy Agents Ordinance पे। जम्मू कश्मीर के जो डायरेक्टर जनरल है आर आर स्वैन, उन्होंने 23 जून 2024 को बोले कि यहाँ पे यानी जम्मू कश्मीर में इन्वेस्टिगेशन जो एजेंसियां है वह काम करे The Enemy Agents Ordinance 2005 के तहत। यह लॉ जो है बहुत एस्टिजेंट है, नहीं बहुत खतरनाक लॉ है। अभी तक आतंकवादी के लिए लॉ को unlawful activity prevention act UAPA को खतरनाक, उससे भी खतरनाक यह लॉ है, क्योंकि इसमें पनिशमेंट या तो लाइफ टर्म है या डेथ सेंटेंस है। अब इस लॉ में क्या होता है, Enemy Agents Ordinance 2005, ध्यान दीजिएगा यही पूछेगा आपसे। इस लॉ में जो फाइटर है है ना। यानी जो आतंकवादी है, जो फाइट कर रहे हैं, उसको इन्वेस्टिगेशन के अंतर्गत नहीं लाना, डायरेक्ट उनको शूट कर देना है, गोली मार देना है इस लॉ ऑर्डिनेंस के अंतर्गत। इसके अलावा जो सपोर्ट करते हैं इस फाइटर को, जो सपोर्ट करते हैं उन पे यह लॉ लागू होगा, यानी वह इनेमी एजेंट माने जाएंगे, यानी दुश्मन का एजेंट माने जाएंगे इस ऑर्डिनेंस के तहत। और इनको भी सजा है, या तो उम्र कैद है या लाइफ टर्म सजा है। आया बात समझ में? यह अगर ऑर्डिनेंस लग जाता है तो क्या अगर कोई फाइटर है तो उसको अगर इस ऑर्डिनेंस के तहत गोली मार देने का अधिकार है, कोई कानून किसी तरह का कुछ नहीं लागू होगा, और जो उनको सपोर्ट कर रहे हैं वह इनेमी एजेंट बोले जाएंगे। क्लियर? अब कौन इनेमी एजेंट इस ऑर्डिनेंस में है? देखिए, जेके Enemy Agents Ordinance जो है पहली बार इशू हुआ 1917 में, ध्यान दीजिएगा। कहा? डोगरा महाराज जो जे एंड के जम्मू कश्मीर के थे। अब उस समय उसको ऑर्डिनेंस बोला जाता था, है ना। डोगरा रूल में कोई अगर लॉ बनता था तो उनको ऑर्डिनेंस ही, अध्यादेश ही बोला जाता था। और अभी तक चूंकि अब तो लॉ को लॉ बोला जाता, ऑर्डिनेंस अलग चीज होता, लेकिन अभी लॉ है फिर भी इसको ऑर्डिनेंस ही बोला जा रहा। अब इसमें इनेमी को भी सजा है, वह डेथ हो सकता है या रिगोरस इम्प्रिजमेंट यानी सश्रम कारावास लाइफ टर्म का हो सकता है। क्लियर? 10 साल का एक्सटेंड हो सकता है या, या फाइन भी हो सकता है, यानी उनके एजेंट के ऊपर डिपेंड करता है। क्लियर? लेकिन फाइटर को क्या होगा, या डायरेक्ट गोली मारने का इस ऑर्डिनेंस के तहत। क्लियर? तो इसका भी पीडीएफ हमारा टेली-, टेलीग्राम चैनल है TiwariGeneralStudy, वहां से आपको मिल जाएगा, वहां से देख लीजिएगा, उसको भी ज्वाइन कर लेंगे और लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। अगर इंफॉर्मेटिव लगा तो प्लीज लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करेंगे। So thank you, have a good day and happy learning. Thank you very much.